आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में App Drawer को कैसे हटा सकते हैं। यानी कि जैसा कि आप देख सकते हैं, अगर आपके फ़ोन में इस टाइप से एप्लीकेशन App Drawer में आपको शो होते हैं तो इसे आप कैसे हटा सकते हैं, App Drawer को रिमूव कैसे कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर आप App Drawer को रिमूव करने के लिए अपने फ़ोन में सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन सर्च करना है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में होम स्क्रीन के नाम से। हमारे फ़ोन में अलग सेटिंग्स है, होम स्क्रीन की अलग है, लॉक स्क्रीन की अलग है। हो सकता है आपके फ़ोन में कंबाइन होगी home screen and lock screen के नाम से। तो सिंपली आप सेटिंग्स को ओपन करने के बाद सर्च सेटिंग्स पर क्लिक करके सर्च करिए होम स्क्रीन। यहाँ पर आप देख सकते हैं सर्च करने के बाद ये ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आप क्लिक करिए। तो यहाँ पर सेटिंग्स से इसे ओपन करते हैं होम स्क्रीन पर क्लिक करके। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिफॉल्ट लॉन्चर और एक ऑप्शन आपको मिलेगा होम स्क्रीन, इस पर आप क्लिक करिए। अब क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक मिलेगा विद App Drawer और एक ऑप्शन मिलेगा क्लासिक। तो App Drawer आपका सेलेक्ट होगा तो क्लासिक ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और क्लासिक आपका सेलेक्ट हो जाएगा। अब एक सेटिंग्स है swipe up on the home screen to open search bar, अगर आप इसे ऑन करेंगे तो अगर आप होम स्क्रीन पर इस टाइप से स्वाइप अप करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका सर्च बार ओपन हो जाएगा, आप गूगल पर कुछ सर्च कर सकते हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं App Drawer अब रिमूव हो चुका है। अब सिंपली यहाँ पर आप क्लासिक में इस तरह से एप्लीकेशंस को यूज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।